उत्तराखंड में सड़क हादसे लगातार सामने आ रहे हैं। आपको बता दें कि ताज़ा हादसा पिथौरागढ़ में हुआ है, जहां जाजरदेवल थाना क्षेत्र के कनारी पाभे मोटर मार्ग पर एक स्कॉर्पियो वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिससे वाहन में सवार तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। बता दें कि हादसे की सूचना पर पहुंची पुलिस, एसडीआरएफ व फायर की टीम ने रेस्क्यू अभियान चलाया और फिर शवों को बाहर निकालकर पोस्टमार्टम की कार्रवाई के लिए भेज दिया। उधर हादसे की खबर मिलते ही परिजनों में शोक की लहर दौड़ गई है। उत्तराखंड में ऊर्जा निगम लाइनों की मरम्मत की तैयारियों में जुटा हुआ है। आपको बता दें कि दिवाली से पहले विभाग शहरी और ग्रामीण फीडरों से जुड़े उपकरणों और लाइनों को दुरुस्त करने की तैयारी में है। मरम्मत, टेस्टिंग और लॉपिंग चॉपिंग के लिए शटडाउन का शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। बता दें कि कुछ कुछ क्षेत्रों में बिजली सुबह 10 बजे से 5 बजे तक बंद रहेगी। विद्युत वितरण खंड दक्षिण जोन के तहत टर्नर रोड सब डिवीजन के अंतर्गत पथरी बाग सब स्टेशन के देहरा खास और नारायण विहार फीडर में मरम्मत कार्य, टेस्ट, टेस्टिंग और तार बदलने के लिए शटडाउन का शेड्यूल जारी किया गया है, जिसके तहत 6 से 11 अक्टूबर और 14 से 20 अक्टूबर के बीच सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक बिजली आपूर्ति ठप रहेगी। बता दें कि इन फीडरों से जुड़े Devrishi enclave, Ashirwad enclave, Vasundhara enclave, Trimurti Vihar, Dehra Khas, Patel Nagar थाना, Sai Baba enclave, Narayan Vihar, Om city, Palm city, Avantika Vihar, Bahuguna colony, Adarsh Vihar, Kargi colony, THDC colony, Vidya Vihar आदि क्षेत्रों में भी बत्ती गुल रहेगी। जिलाधिकारी सविन बंसल ने व्यवस्था आकलन के बाद अपने संकल्प को कायम रखते हुए शहर की स्ट्रीट लाइटों की मरम्मत की जिम्मेदारी अब नगर निगम को दे दी है। बता दें कि एक ही शाम में ईईएसएल से ये काम वापस ले लिया गया है, जिसका आदेश जारी कर दिया गया है। नई लाइट लगाने का काम फिलहाल दिसंबर 2024 तक ईईएसएल के पास ही रहेगा। जानकारी के मुताबिक नगर निगम देहरादून क्षेत्र में बड़ी संख्या में खराब स्ट्रीट लाइट की मरम्मत न होने की शिकायतें मिल रही थी, जिस पर संबंधित कंपनी द्वारा रिस्पांस न किए जाने पर इसका तीन से चार हजार तक का बैकलॉग आ गया, जबकि अनुबंध के अनुसार कंपनी को शिकायत प्राप्त होने के 48 घंटे के भीतर मरम्मत किए जाने का प्राविधान है।